बिहार के समस्तीपुर में रफ्तार का कहर देखने को मिला। नेशनल हाईवे अट्ठाईस पर प्रवासी मजदूरों से भरी बस सड़क हादसे का शिकार हो गई, जिसमें बस चालक सहित दो लोगों की मौत हो गई है। वहीं बारह से ज्यादा मजदूर घायल बताए जा रहे हैं। सभी घायलों का इलाज समस्तीपुर के सदर अस्पताल में चल रहा है। ये सड़क हादसा उजियारपुर थाना इलाके के शंकर चौक के पास एन एच अट्ठाईस पर हुआ है। खबरों के मुताबिक मुंबई से स्पेशल ट्रेन के जरिए प्रवासी मजदूर मुजफ्फरपुर पहुंचे थे, जहां से बस के माध्यम से उन्हें कटिहार ले जाया जा रहा था। बस में करीब बत्तीस लोग मौजूद थे। इसी दौरान सातनपुर से आगे जब बस बढ़ी तो सामने से तेज रफ्तार से आ रहे ट्रक के साथ टकरा गई, जिसकी वजह से बस और ट्रक दोनों सड़क से नीचे गड्ढे में जा गिरे, जिसके बाद नेशनल हाईवे अट्ठाईस पर काफी लंबा जाम लग गया। सड़क हादसे की सूचना पर प्रखंड विकास पदाधिकारी और उजियारपुर पुलिस मौके पर पहुंची और राहत और बचाव कार्य में जुट गई। काफी मशक्कत के बाद शवों को गाड़ी से बाहर निकाला गया। मरने वाले बस ड्राइवर की पहचान कटिहार निवासी तरुण झा के रूप में हुई है। वहीं ट्रक चालक और खलासी फरार हो गए हैं। आपको बता दें कि घटना की सूचना पाकर मौके पर पहुंचे प्रखंड विकास पदाधिकारी के मुताबिक सभी घायलों को इलाज के लिए सदर अस्पताल भेजा गया है। वहीं मृतक के आश्रितों को आपदा राहत योजना के तहत चार लाख रुपए का मुआवजा दिया जाएगा। News desk.